जय हिंद दोस्तों, दिस बसंत, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों वो सारे स्टूडेंट जो कि Indian Airforce Agniveer का तैयारी कर रहे हैं या फिर इस बार तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं, तो यह वीडियो उन सारे स्टूडेंटों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों Indian Airforce Agniveer के लिए new vacancy को जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर इसका फॉर्म कब से भरा जाएगा, इसका फॉर्म भरने के लिए हमारा एज लिमिट क्या होनी चाहिए, इस फॉर्म को भरने के लिए हमें कितना एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है और इस फॉर्म को भरने के लिए हमें कितने पैसे की ज़रूरत होगी। और साथ ही दोस्तों मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि आखिर इसका जो एग्ज़ाम है वो कब कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, लेकिन दोस्तों यह बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस चैनल के माध्यम से इंडियन एयरफोर्स से रिलेटेड आपका जो भी डाउट होता है उस डाउट को मैं क्लियर करता हूं। तो यदि आपका कोई भी डाउट हो इंडियन एयरफोर्स से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट ज़रूर क्लियर करूँगा। तो चलिए जानते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स के तरफ से जो new vacancy आई है उसका फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट जो रखा गया है वो आपको 17 मार्च से रखा गया है और लास्ट डेट जो रखा गया है वह 31 मार्च तक रखा गया है। अब चलिए आपको मैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बताता हूं। तो देखिए दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स के फॉर्म को भरने के लिए जो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए वो आप क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए, एग्रीगेट 50% मार्क्स आपका होना चाहिए और साथ ही दोस्तों इंग्लिश सब्जेक्ट में आपका 50% मार्क्स होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप इंडियन एयरफोर्स के फॉर्म को भर पाएंगे। यदि आपका क्लास ट्वेल्थ में 60%, 70% या 80% भी मार्क्स है लेकिन इंग्लिश में 50% से कम है तो आप इंडियन एयरफोर्स के फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। तो दोस्तों आप इस बात को ध्यान में रखें। अब चलिए दोस्तों आपको मैं एज लिमिट के बारे में बता देता हूं कि आखिर इस बार आपका एज लिमिट क्या रखा गया है। तो देखिए दोस्तों, इस बार जो Indian Airforce Agniveer के फॉर्म को भरने के लिए एज लिमिट रखा गया है वह साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल तक रखा गया है। मीन्स वो सारे स्टूडेंट जिसका डेट ऑफ बर्थ 26 दिसंबर 2002 से लेकर 26 मई 2006 के बीच में है वो आसानी से इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो दोस्तों यदि आपका एज लिमिट इसके बीच में बिलोंग कर रहा है और आप क्लास ट्वेल्थ पास है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस फॉर्म को एक बार ज़रूर भरें। तो चलिए दोस्तों आगे अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर इस फॉर्म को भरने के लिए आपको कितने पैसे भुगतान करने होंगे। तो देखिए दोस्तों, आपको Indian Airforce Agniveer चाहे आप एक्स ग्रुप का भरना चाहते हो चाहे आप वाई ग्रुप का भरना चाहते हो, दोनों के लिए आपको दो सौ पचास रुपये फीस देने होंगे। चाहे आप एस सी एस टी से बिलोंग्स करते हो, चाहे आप ओबीसी से बिलोंग्स करते हो या फिर आप जनरल से बिलोंग्स करते हैं, सभी के लिए ढाई सौ रुपया फिक्स रखा गया है। अब चलिए दोस्तों, मैं आपको लास्ट बताता हूं कि आखिर इसका जो एग्ज़ाम है वो आपको कब कंडक्ट कराया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आपका जो एग्ज़ाम है Indian airforce Agniveer X group और वाई ग्रुप का, वो आपको 20 मई को कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों, आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप अपना फॉर्म जल्दी से जाके भर लीजिए और तैयारी कंटिन्यू कर दीजिए। और इससे रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट होगा तो वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।